हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नोबल प्लस टैबलेट के बारे में, जो कि इस टैबलेट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा दर्द की समस्या में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। इसके अलावा इसे अनेकों प्रकार के दर्दों में इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ लाइट फीवर, हल्का बुखार होता है तो उन सभी कंडीशनों में भी यह काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं नोबल प्लस टैबलेट के बारे में। इसमें जो कॉम्बिनेशन है वह कॉम्बिनेशन कौन कौन से पर्पजों में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है, क्या फ़ायदे हैं, क्या इसका इस्तेमाल करने का तरीका है, क्या डोज है, किसे नहीं लेना है, क्या नुकसान हो सकता है, क्या सावधानियां रखनी है, यह सभी जानकारी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं नोबल प्लस टैबलेट, जो कि मैनकाइंड कंपनी की बनाई मेडिसिन है। दस टैबलेट की पैकिंग होती है और यह आपको पचास से पचपन रुपए की प्राइस में आपको अवेलेबल हो जाता है दस टैबलेट। अब बात करते हैं नोबल प्लस टैबलेट में क्या क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें आपको दो तरह के इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाते हैं। पहला कॉम्बिनेशन है निमोसुलाइड, जो कि हर एक टैबलेट में सौ एम जी अवेलेबल हो जाता है, और जो दूसरा कॉम्बिनेशन है एसिटामिनोफेन, जो कि हर एक टैबलेट में आपको तीन सौ पच्चीस एम जी अवेलेबल हो जाता है। इन दोनों ही कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, तो पहला कॉम्बिनेशन है जो कि निमोसुलाइड है, जो कि एक तरीके का non steroidal anti inflammatory drugs के क्लास से बिलोंग करने वाला यह दवा है। इसमें एनाल्जेसिक और एंटीपायरेटिक प्रॉपर्टी होती है, जो कि 12 साल से ऊपर के बच्चे को ही दिया जाता है, 12 साल से नीचे को नहीं दिया जाता है। इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा दर्द की समस्या में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। वह दर्द सिर्फ और सिर्फ पेट दर्द को छोड़कर होना चाहिए। यह दवा पेट के दर्द में इस्तेमाल नहीं किया जाता है। इसका इस्तेमाल जोड़ों में दर्द, अर्थराइटिस का दर्द होता है या हल्का बुखार होता है, रेमेटॉइड अर्थराइटिस की समस्या होती है या किसी प्रकार का कोई सर्जरी हुआ है उसके बाद भी इसे दर्द को कम करने के लिए इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। मांसपेशियों में दर्द होना, इस तरीके की दर्द होती है तो उन सभी कंडीशनों में निमोसुलाइड का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा एसिटामिनोफेन है, जो कि इसका भी इस्तेमाल अनेकों प्रकार के दर्द की समस्या में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है, जो कि इसमें भी एंटीबायोटिक और एंटी एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी पाई जाती है, जो कि हल्का दर्द की समस्या होती है या दांतों में दर्द होना, मांसपेशियों में दर्द होना, कमर में दर्द होना, सर में दर्द होना, हल्का बुखार हो तो उन सभी कंडीशनों में एसिटामिनोफेन भी काफ़ी कारगर होता है। तो यह दोनों ही कॉम्बिनेशन कंबाइंड होकर के काफ़ी तरीके के दर्दों को ख़त्म करने में काफ़ी कारगर होती हैं और यह पेट के दर्द में इस्तेमाल नहीं किया जाता है। बात करें इस दवा का क्या डोज होता है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, आप इसे किस पर्पज में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज का कंफर्मेशन होता है। नॉर्मली इसे दिन में दो से तीन बार दिया जाता है, डिपेंड करता है पेशेंट की क्या कंडीशन है उस हिसाब से। यह दवा अकेले दी जाने वाली दवा नहीं है, इसके साथ और भी दवाइयों को कंबाइंड करके चलाया जाता है। जो भी आपकी समस्या है वो बहुत जल्दी सॉल्व हो जाए। अगर हल्का पेन है सिर्फ कहीं किसी पार्ट में तो उन सभी कंडीशनों में यह कभी कभी दर्द के पर्पज में भी इस्तेमाल किया जाता है। क्या नुकसान हो सकता है अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, भूख न लगना, पेट में दर्द होना, इस तरह के नुकसान देखने को मिल सकता है, पर यह बहुत ही रेयर केस होता है। किसे नहीं लेना है? अगर आपका एज 12 साल से नीचे है तो उस कंडीशन में आपको इस्तेमाल नहीं करना है। इसके अलावा अगर प्रेग्नेंट लेडी हैं या ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें और कर रहे हैं तो डॉक्टर की रेख देख में करें, किसी के बताए जाने पर आप इसे इस्तेमाल ना करें। तो यही था नोबल प्लस टैबलेट के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.